Fed up, fed up, fed up, fed up, fed up.
Welcome friends, आप सभी का स्वागत है हॉट शॉट में एक बार फिर से। दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, Hrithik Roshan ने fighter फिल्म के लिए अपनी बॉडी को काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश बना लिया है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, Hrithik Roshan की बाइसेप्स काफ़ी ज़्यादा चौड़ी हो चुकी है। इसके अलावा Hrithik Roshan के जो एप्स हैं वो भी बहुत ही खतरनाक हैं, जिसके चलते सभी लोग Hrithik Roshan की बॉडी को देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हो रहे और अब बहुत सारे लोग Hrithik Roshan की इस लुक को देखने के बाद जिम जाने लगे। वैसे दोस्तों बता दूं, ये पहली बार नहीं है कि Hrithik Roshan ने अपनी बॉडी को इस तरह से ट्रांसफॉर्मेशन किया हो। इससे पहले वो अपनी कई सारी फिल्मों में इस तरह की बॉडी बना चुकी हैं, बट दोस्तों इस बार उनकी बॉडी काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश बन चुकी है। इसी के चलते तो Hrithik Roshan को बॉलीवुड का ग्रीक गॉड कहा जाता है। बताना चाहूँगा दोस्तों, शाहरुख खान के फैंस ने आज एस आर के से एक क्वेश्चन पूछा और उस क्वेश्चन में बोला, ऋतिक आजकल अपनी बॉडी को काफ़ी ज़्यादा दिखा रहा है, एस आर के सर आपको चैलेंज कर रहा है डग्गू। तो दोस्तों शाहरुख खान ने उसके फैंस को रिप्लाई दिया और बोला, अरे पगले, मैं ऋतिक की बॉडी को देखकर खुद इंस्पायर हुआ हूं, तो Hrithik Roshan मुझे क्या चैलेंज करेगा। यानी कि शाहरुख खान ने खुद साबित कर दिया कि शाहरुख खान खुद Hrithik Roshan की बॉडी के बहुत बड़े फैन हैं, जिसके चलते शाहरुख खान ने पठान फिल्म में इतनी शानदार बॉडी बनाई है। मतलब कि शाहरुख खान पहले ही Hrithik Roshan की बॉडी को वार, बैंग बैंग और भी कई सारी फिल्मों में देख चुके हैं, जिसके चलते शाहरुख खान ने पठान फिल्म में काफ़ी शानदार बॉडी बनाई है। बट दोस्तों अब Hrithik Roshan अपनी बॉडी को इसलिए दिखा रहा है क्योंकि Hrithik Roshan ने अपनी बॉडी को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्मेशन कर लिया है fighter फिल्म के लिए, जिसके चलते अब उनकी बॉडी तैयार हो चुकी। सो Hrithik Roshan अपने लुक को तो रिवील कर रहा है कि fighter फिल्म में उनका लुक किस तरह का रहेगा। ये बात है। वैसे Hrithik Roshan को क्या शौक हो रहा है उनकी बॉडी दिखाने का। बट दोस्तों सबसे हैरान कर देने वाली बात तो ये है, एस आर के के फैंस को न जाने क्या लगा कि उसने शाहरुख खान से ये क्वेश्चन पूछा, मतलब Hrithik Roshan शाहरुख खान को बॉडी के मामले में चैलेंज कर रहा है। उसे ये पता नहीं है Hrithik Roshan fighter फिल्म से पहले कितनी सारी फिल्मों में कितनी खतरनाक बॉडी बता चुकी हैं, तो शाहरुख खान क्या चैलेंज करेगा। मतलब कि जितने भी इंडिया के अंदर लोग हैं वो सभी लोग ऋतिक की बॉडी को देखकर इंस्पायर होते हैं और फिर जिम ज्वाइन कर लेते हैं और फिर अपनी बॉडी को दिखाना स्टार्ट कर देते हैं। बट Hrithik Roshan हमेशा अपनी बॉडी को ट्रांसफॉर्मेशन करते रहते हैं। जैसा कि Hrithik Roshan सुपर थर्टी में कितने ज़्यादा मोटे हो जाती हैं, तो वहीं पर वॉर फिल्म में बहुत ही ज़्यादा बॉडी बिल्डर बन जाते हैं। फिर वेदा में वो नॉर्मल हो जाती हैं। इसके अलावा fighter में फिर से स्टाइलिश आ चुकी हैं। तो वो हमेशा अपनी बॉडी को ट्रांसफॉर्मेशन करते रहते हैं, ये किसी को पता ही नहीं। फिर भी Hrithik Roshan की बॉडी हमेशा ग्रीक गॉड की तरह रहती है। जी हाँ दोस्तों, Hrithik Roshan जैसा मैन पूरे वर्ल्ड में है ही नहीं, जिसके चलते Hrithik Roshan को वर्ल्ड का मोस्ट हैंडसम मैन कहा जाता है।